तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। आशा करते हैं आप स्वस्थ होंगे और एक बेहतर ज़िंदगी जी रहे होंगे। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि आप अपने HDFC life के पॉलिसीज़ को कैसे अपने fund value को चेक कर सकते हैं, कैसे आप अपने policy डिटेल्स को जान सकते हैं, कैसे आप अपने पेमेंट हिस्ट्रीज़ को देख सकते हैं और अपने प्रीमियम डिटेल्स को, मैच्योरिटी अमाउंट्स को, रिफ़ंड status और client ID, ये सारी चीज़ें अगर आपको जाननी हो तो बिना नेट के यूज़ किए बिना, यानी गूगल पे सर्च किए बिना आप अपने व्हाट्सएप के थ्रू ये सारी डिटेल्स आप निकाल सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले आपको एक नंबर सेव कर लेना होता है जो कि एक HDFC life का ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर है, eight two nine one eight nine zero five six nine. जी हाँ, मैं रिपीट करता हूँ दोबारा से, eight two nine one eight nine zero five six nine. ये नंबर आपको सेव कर लेना है HDFC life के नाम से, या जो भी आपको सुटेबल लगे उसके आपको सेव कर लेना है। उसके बाद आपको ओपन कर लेना है अपना व्हाट्सएप। व्हाट्सएप ओपन करने के बाद आपको इंटरफेस खुल जाएगा कुछ इस तरह का, ठीक है। ये इंटरफेस खुलने के बाद आपको यहाँ पे टाइप कर देना है आई, तो उधर से एक रिट्रीव आएगा, मेन्यू का एक लिस्ट आएगा, तो आपको क्लिक कर देना है मेन्यू पे। तो मेन्यू पे आपको ये सारी सर्विसेज आपको मिल जाती है, buy policy, online premium payment, customer services, service request. तो आप हमें चाहिए कस्टमर सर्विसेज पे, जहाँ पे हम अपने fund value को, policy डिटेल्स को, पेमेंट हिस्ट्रीज़ को चेक कर सकते हैं। तो आपको क्लिक कर देना है कस्टमर सर्विसेज पे और कर देना है सेंड। सेंड करते ही आपको एक और मेन्यू मिल जाता है जिसमें आपको मेन्यू सेलेक्ट करना है कि आपको क्या-क्या चीज़ें देखनी है। तो यहाँ पे आपको लिस्ट आ जाती है, आपको fund amount, policy details, payment history, premium details, maturity amount, refund status, client ID, तो ये सारी चीज़ें आप इसको इसमें मिल जाती है। जो भी आपको जानना है आपको बस इस मेन्यू पे क्लिक कर देना है। तो मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पे मुझे fund value जानना है, यानी फंड अमाउंट जानना है, तो मैं फंड अमाउंट पे क्लिक कर दिया और मैंने कर दिया सेंड। और सेंड करते ही हमारे से कुछ वेरिफिकेशन के लिए डिटेल मांगता है, तो अभी आ जाएगा डिटेल्स के लिए। तो ये हमने पहले ही वेरीफाई कर रखा था तो इसलिए मेरा ये आ रहा है। अदरवाइज़ आप जब फर्स्ट टाइम करेंगे, फर्स्ट टाइम करेंगे तो आपसे ये आपका policy number, date of birth verification के लिए मांगता है और ये फिल करने के बाद आपको ये fund value का पता लग जाता है। तो इस तरह से हम अपने fund value को जान सकते हैं व्हाट्सअप के थ्रू। अगर आप पॉलिसीज़ की डिटेल्स जानना चाह रहे हैं कि मेरी पॉलिसीज़ की डिटेल्स क्या है, तो आप policy डिटेल्स पे क्लिक करेंगे, सेंड करेंगे। सेंड करने के बाद फिर से आपको यहाँ फिर पूरी डिटेल आ जाएगी, ये भेज देंगे। देखिए यहाँ पे आ गया मेरे कौन सी policy का नाम और जो policy holder और nominee, mobile number, email ID, ये सारी डिटेल्स आपको इसमें आपको विस्तार से इसमें मिल जाता है। तो ये सारी डिटेल्स आपको इसमें मिल जाता है। ऐसी अगर हम बात करें फिर से दोबारा से मेन्यू पे जाकर, तो मेन्यू पे क्लिक करके अगर हम payment history देखना चाह रहे हैं तो payment history पे क्लिक करके सेंड करेंगे तो payment history आ जाएंगी कि हमने कितनी पेमेंट किया है, कब कब किया है। तो ये सारी payment history हमारे सामने स्क्रीन पे आ जाता है। तो इस तरह हम अपने HDFC life के जो भी fund value, payment history, आपका अकाउंट डिटेल्स, ये सारी चीज़ें हम व्हाट्सअप के थ्रू देख सकते हैं बड़े आराम से। तो आशा करता हूँ आप सभी को पता लगा होगा कि आप कैसे HDFC life के ये सारी फंड वैल्यूज़, अकाउंट डिटेल्स और अपना payment history, ये सारी डिटेल्स निकालने के लिए काम आएगी। Thank you so much.